Chapter number two vector and equilibrium के लास्ट आपके एक्सरसाइज के शॉर्ट क्वेश्चन रह गए हैं, उनको आज देखते हैं। ये लेक्चर आपको सिर्फ शॉर्ट क्वेश्चंस का कॉन्सेप्ट समझाने के लिए है। अगर आप शॉर्ट क्वेश्चन प्रॉपर याद करना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से आप शॉर्ट क्वेश्चन जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं, ताकि आप उनको याद कर सकें और पेपर में अटैम्प्ट कर सकें। वो तमाम स्टूडेंट जो आज के लेक्चर में पहली दफ़ा आए हैं वो पीछे वाले तमाम लेक्चर जो हैं वो सुने, ताकि वो उसको अच्छे से इस कॉन्सेप्ट को समझ सके, शॉर्ट क्वेश्चन इजीली कवर हो सकेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन आपका एक्सरसाइज का यह है कि जी यूनिट वेक्टर, पोजीशन वेक्टर और कंपोनेंट ऑफ वेक्टर को डिफाइन करें। सो, जिन स्टूडेंट्स ने लेक्चर पिछले अटेंड किए हैं उनके लिए बड़ा सिंपल है। यूनिट वेक्टर आप एक ऐसे वेक्टर को कहते हैं जिसकी मैग्नीट्यूड क्या होती है, वन होती है। और ये यूज़ किस लिए होता है, किसी भी वेक्टर की डायरेक्शन को कैलकुलेट करने के लिए इस्तेमाल होता है। किसी भी वेक्टर का यूनिट वेक्टर किसके इक्वल है, इसको कैप से डिनोट किया जाता है और ये इक्वल होता है वेक्टर ओवर वेक्टर की मैग्नीट्यूड। अगर आप मज़ीद इसको समझना चाहते हैं तो ऊपर आ रहे लिंक पर क्लिक करें, आप यूनिट वेक्टर वाला जो लेक्चर है वो पूरा सुन सकेंगे, जिससे आपको मज़ीद क्लियर हो सकेगा। सो नेक्स्ट डेफिनेशन है आपके पास पोजीशन वेक्टर की, ऐसा वेक्टर जो कि आपको किसी भी पॉइंट की लोकेशन ओरिजिन के लिहाज से देगा। मसलन आप अगर कोई भी वेक्टर ड्रॉ करते हैं लाइक इस तरह ए और बी, सो ये वेक्टर की टेल जो है वो ए पे है, जबकि इसका हेड किस पे है, बी पे है। तो ये बेसिकली आपको बी पॉइंट की लोकेशन बता रहा है किसके लिहाज से, ए के लिहाज से। सो ये वेक्टर तो है लेकिन पोजीशन वेक्टर नहीं है। पोजीशन वेक्टर कौन सा होता है, ऐसा वेक्टर जो कि आपको किसी भी पॉइंट की लोकेशन देगा किसके लिहाज से, ओरिजिन के लिहाज से। लाइक डायग्राम में आप देखें तो ये वेक्टर जो ओ ए है ये आपको ए पॉइंट की लोकेशन जिसके कोऑर्डिनेट स्मॉल ए और स्मॉल बी हैं उस पॉइंट की लोकेशन बता रहा है आपको ओरिजिन के लिहाज से, या ऐसा वेक्टर जो ओरिजिन से स्टार्ट होगा उसको आप पोजीशन वेक्टर कहते हैं। सो इस टॉपिक को, को भी आप जो है वो थॉरली समझने के लिए ऊपर दिए गए लिंक पे क्लिक करके सारे का सारा सुन सकते हैं दोबारा से। थर्ड आपका है कंपोनेंट ऑफ वेक्टर। कंपोनेंट क्या होता है, वेक्टर की किसी भी स्पेसिफिक डायरेक्शन में या पर्टिकुलर डायरेक्शन में जो इफेक्टिव वैल्यू होगी उसको आप कंपोनेंट ऑफ वेक्टर कहेंगे। सो कंपोनेंट प्लेन के अंदर चूंकि दो एक्सिस होते हैं इसलिए वेक्टर के दो कंपोनेंट होंगे, और स्पेस के अंदर चूंकि तीन एक्सिस होते हैं इसलिए वेक्टर के तीन कंपोनेंट हो सकेंगे। क्लियर। क्वेश्चन नंबर टू पे चलते हैं। कह रहा है कि the vector sum of three vectors give a zero resultant. आपके पास कोई तीन वेक्टर हैं, उनका सम जो है वो जीरो आ रहा है, तो उनकी ओरिएंटेशन क्या हो सकती है। तो सबसे पहले एक बात बड़ी इंपॉर्टेंट है कि अगर कोई भी तीन या चार या पांच या जितने भी वेक्टर अगर मिलके एक क्लोज शेप बना दें, रेगुलर ऑर्डर में क्लोज शेप बना दें, तो उनका सम हमेशा क्या होगा, जीरो होगा। क्योंकि यहाँ तीन वेक्टर की बात हो रही है तो तीन वेक्टर मिलके क्लोज शेप किस तरह की बना सकते हैं, ट्राइंगुलर बना सकते हैं, क्योंकि ट्राइंगल की तीन साइड्स होती हैं। सो वेक्टर की ओरिएंटेशन क्या होगी, vector will be the sides of our triangle. किसी भी ट्राइंगल की साइड होगी, लेकिन रेगुलर पैटर्न समझना जो है वो बहुत ज़रूरी है। वो क्या है देखते हैं जी। फर्ज करें कि आपके पास ये तीन वेक्टर हैं जो कि मिलकर क्लोज शेप बना रहे हैं। देखें ए वेक्टर का हेड है जी इस तरफ, ये एरो इस तरफ है, बी का एरो भी इस तरफ है और सी का एरो भी इस तरफ है। मतलब क्या है कि टेल एरो, टेल एरो और टेल एरो, ये है रेगुलर पैटर्न। लेकिन जब आपने रिजल्टेंट वेक्टर पढ़ा था हेड टू टेल रूल के केस में, तो थर्ड वेक्टर जो है वो कुछ इस डायरेक्शन में होता था कि बी का हेड और रिजल्टेंट का हेड आपस में मैच कर रहा होता है, तो तब वो वेक्टर दोनों के सम के इक्वल होता है, तब इनका रिजल्टेंट जीरो नहीं होता। रिजल्टेंट जीरो कब होगा? जब वेक्टर मिलके रेगुलर पैटर्न के अंदर एक क्लोज शेप बनाएंगे। बात क्लियर है? सो वेक्टर सम थ्री वेक्टर्स का सम जो है वो जीरो रिजल्टेंट कब देगा? जब वो वेक्टर किसी भी ट्रायंगल की साइड्स के अलोंग लाई करेंगे। क्लियर? क्वेश्चन नंबर थ्री देखते हैं कि कोई वेक्टर है जो कि एक्स वाई प्लेन में लाई कर रहा है, तो कह रहा है कि किस ओरिएंटेशन के लिए इसके कंपोनेंट जो है वो दोनों नेगेटिव होंगे और किस ओरिएंटेशन के लिए इसके कंपोनेंट्स के नेगेटिव साइन होंगे। जब आपने रेक्टेंगुलर कोऑर्डिनेट सिस्टम पढ़ा था तो आपने देखा था कि जब एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस एक दूसरे को इंटरसेक्ट करते हैं तो बेसिकली आपके पास कोऑर्डिनेट सिस्टम के चार पोर्शन बनते हैं जिनको आप कोऑर्डिनेट्स कहते हैं। कुछ ऐसा ही है, first coordinate, second second quadrant, sorry third quadrant और फोर्थ क्वाड्रेंट। फर्स्ट क्वाड्रेंट के अंदर एक्स की पॉजिटिव लाइन आती है, एक्स चूंकि आपको पता है पॉजिटिव होता है और इस साइड पे नेगेटिव होता है। इस तरह ओरिजिन से अपवर्ड जो वाई है वो पॉजिटिव होता है, ओरिजिन से डाउनवर्ड वाई जाता है वो क्या होता है, नेगेटिव। सो फर्स्ट क्वाड्रेंट के अंदर एक्स की भी पॉजिटिव लाइन आ रही, वाई की भी, दोनों पॉजिटिव। इसी तरह आप देखते हुए लिख सकते हैं कि फर्स्ट क्वाड्रेंट में दोनों पॉजिटिव, थर्ड में दोनों नेगेटिव है। सेकंड के अंदर आपका ए एक्स जो है, एक्स एक्सिस वो नेगेटिव होता है और ए वाई क्या होता है, पॉजिटिव। सो आपके कंपोनेंट के नेगेटिव साइन कब होंगे? जब आपका वेक्टर लाई करेगा कहाँ, थर्ड क्वाड्रेंट के अंदर। जब आपका वेक्टर थर्ड क्वाड्रेंट में लाई करेगा तो उसका एक्स कंपोनेंट भी नेगेटिव होगा और वाई कंपोनेंट भी नेगेटिव होगा। अब बात रहेगी ऑपोजिट साइंस की। ऑपोजिट साइन कहाँ कहाँ होंगे? अगर आप गौर करें सेकंड क्वाड्रेंट के अंदर आपका एक्स एक्सिस तो पॉजिटिव है, सॉरी एक्स एक्सिस तो नेगेटिव है लेकिन वाई एक्सिस पॉजिटिव है, और इसी के अपोजिट फोर्थ क्वाड्रेंट की अगर बात करें तो उसमें एक्स कंपोनेंट पॉजिटिव है और वाई कंपोनेंट नेगेटिव है। इट मीन्स अगर आपका वेक्टर सेकंड क्वाड्रेंट में लाई करे या फोर्थ क्वाड्रेंट में लाई करे तो उसके कंपोनेंट्स के साइन जो होंगे वो क्या होंगे, ऑपोजिट होंगे। बात क्लियर है? सो क्वेश्चन नंबर फोर पे चलते हैं। If one of the rectangular component of a vector is not zero, can its magnitude be zero? Explain. Question आपके पास यह है कि आपके पास कोई वेक्टर है और उसके रेक्टेंगुलर कंपोनेंट्स हैं, जैसा कि आप लोग लिख सकते हैं। सो उनमें से अगर एक जीरो नहीं है तो क्या उसकी मैग्नीट्यूड जीरो हो सकती है? सबसे पहले तो आप कहेंगे सीधा सीधा कि नो, नहीं हो सकती। क्यों नहीं हो सकती, देखते हैं। देखिए वेक्टर की मैग्नीट्यूड आपके पास सामने है। वेक्टर की मैग्नीट्यूड आप कैसे कैलकुलेट करते थे? सिंपल, हमने उसके हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट का स्क्वायर लेना और उसके वर्टिकल कंपोनेंट का स्क्वायर लेना और ऊपर स्क्वायर रूट लेते तो आपके पास मैग्नीट्यूड आ सकती थी। अब अगर एक जीरो नहीं है, अगर एक जीरो नहीं है तो क्या मैग्नीट्यूड जीरो हो सकती है?
फर्ज करें आपका हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट ए एक्स जीरो है, तो ए एक्स की जगह जब आप जीरो पुट करेंगे तो आपके पास सिंपल सोल्यूशन के बाद जीरो का स्क्वायर जीरो, तो जब जीरो का स्क्वायर इसमें ऐड होगा तो सिंपल बचेगा ए वाई का स्क्वायर और स्क्वायर रूट, स्क्वायर रूट और स्क्वायर कैंसिल हो सकेगा और आपके पास मैग्नीट्यूड आ सकेगी ए वाई। मीन्स कि अगर हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट जीरो है तो आपकी मैग्नीट्यूड जीरो नहीं आई। इसी का रिवर्स अगर आप देखें, अगर आपका ए वाई जीरो है, अगर आप ए वाई जीरो है उसी तरह आप ए वाई की जगह पे जीरो पुट करें, ए वाई की जगह जीरो पुट करें तो ए एक्स का स्क्वायर स्क्वायर रूट से कैंसिल हो सकेगा और आपके पास मैग्नीट्यूड क्या आ सकेगी ए एक्स। सो इधर से क्लियर हुआ कि अगर आपका एक कंपोनेंट जीरो है तो आपकी मैग्नीट्यूड जीरो नहीं होगी। मैग्नीट्यूड सिर्फ और सिर्फ तभी जीरो होगी जब आपके वेक्टर के दोनों के दोनों कंपोनेंट जो होंगे वो जीरो होंगे। Clear? Question number five, can a vector have a component greater than vector's magnitude? क्या किसी वेक्टर का जो कंपोनेंट है वो वेक्टर की मैग्नीट्यूड से बड़ा हो सकता है? तो सबसे पहले तो आप कहेंगे नो। उसकी रीजन क्या है? देखें, कंपोनेंट जो होता है वो वेक्टर का एक पार्ट होता है, ऐसा ही है। कंपोनेंट वेक्टर का एक पार्ट होता है और कोई भी पार्ट अपने ओरिजिन से, ओरिजिनल से बड़ा नहीं हो सकता। आप अगर फाइव के दो हिस्सों में डिवाइड करें, फाइव थ्री या फोर वन जो भी आप बनाएं, तो ईच पार्ट जो है वो उसका क्या कहलाएगा, कंपोनेंट। तो कंपोनेंट बेसिकली वेक्टर का सब पार्ट हो सकता है, वो उससे बड़ा नहीं हो सकता। बात क्लियर है? सो, किसी भी वेक्टर का कंपोनेंट जो है वो वेक्टर की मैग्नीट्यूड से बड़ा नहीं हो सकता, मैक्सिमम बराबर हो सकता है। मसलन फाइव के आप कुछ इस तरह दो पार्ट बना लेके फाइव प्लस जीरो, तो फाइव प्लस जीरो जो है दो वो इसके पार्ट्स हैं। जीरो वाले को अगर आप निगलेक्ट करें तो five is equal to five means एक कंपोनेंट उसके मैक्सिमम इक्वल हो सकता है, उससे बड़ा नहीं हो सकता। क्लियर है? क्वेश्चन नंबर सिक्स पे चलते हैं। Can the magnitude of a vector have a negative value? क्या वेक्टर की मैग्नीट्यूड जो है उसकी नेगेटिव वैल्यू हो सकती है? सबसे पहले तो आप लिखेंगे नो, नहीं हो सकती। क्यों नहीं हो सकती देखते हैं। देखिए आपके पास मैग्नीट्यूड का फॉर्मूला है। क्या फॉर्मूला है? ए मैग्नीट्यूड इक्वल किसकी होती है? कोई पर्टिकुलर वेक्टर ए है उसकी मैग्नीट्यूड किसके इक्वल हो सकती है? ए एक्स हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट का स्क्वायर प्लस वर्टिकल कंपोनेंट का स्क्वायर। सो मैग्नीट्यूड जीरो नहीं हो सकती, क्यों? इस स्क्वायर की वजह से। अगर आपके कंपोनेंट का साइन नेगेटिव भी है, लेट से टू आई माइनस का थ्री जे है, तो जब आप नेगेटिव टर्म का स्क्वायर लेंगे तो वो आपके पास क्या आ जाएगा, पॉजिटिव आ जाएगा। सो, किसी भी वेक्टर की जो मैग्नीट्यूड है वो जीरो नहीं हो सकती। Clear? Next question number seven है आपका, कहता है कि अगर ए प्लस बी दो वेक्टर है उनका सम जीरो है, what can you say about the components of two vector? तो आप इनके कंपोनेंट्स के बारे में क्या कह सकते हैं? देखिए अगर आपके पास सम जीरो है, A plus B is equal to zero, अब ए प्लस बी को जनरली ज़रा देखें, ए प्लस बी। देखिए ए को लिखा जा सकता है A X I plus B A Y J cap के। इसी तरह आप अगर बी को इस तरह लिखें, क्या B X I cap plus B Y J cap, इस तरह लिखा जा सकता है। अब चूंकि बी एक्स और ए एक्स दोनों के साथ जो मल्टीपल है या यूनिट वेक्टर है वो आई कैप है, तो आप उसको कॉमन ले सकते हैं। तो कुछ इस तरह आप लिख सकते हैं, ये सिंपल एक्सप्रेशन है। यहाँ तक क्लियर है। सो, यहाँ तक लिखने के बाद अब अगर आप क्वेश्चन पे गौर करें तो इनका सम किसके इक्वल आ रहा है, जीरो के इक्वल आ रहा है। इट मीन्स आप ए प्लस बी की जगह, इसकी जगह पे जीरो पुट कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। सो, इसकी जगह जब आप जीरो पुट करेंगे तो आफ्टर जीरो पुट करने के आप कंपेयर कर सकते हैं कि इसका horizontal component A X plus B x भी जीरो के इक्वल होगा और A Y plus B Y भी जीरो के इक्वल होगा। बच्चों थोड़ी सी मिस्टेक है इसके अंदर, क्या है जी, ये ए एक्स है और ये बी एक्स है, क्लियर है। सो, जब आप बी एक्स को उधर शिफ्ट करेंगे तो उधर जाके माइनस का बी एक्स हो जाएगा और इसी तरह A Y plus B Y equal to zero है। जब आप बी वाई को उधर शिफ्ट करेंगे तो वो जाके माइनस का बी वाई हो जाएगा। इसका मतलब क्या है, अगर दो वेक्टर्स का सम जीरो के इक्वल है तो उनके कंपोनेंट आपस में एग्जैक्टली इक्वल है, बट रिवर्स किसके अंदर है, डायरेक्शन के अंदर। यानी अगर ए वेक्टर का हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट प्लस का टू आई है तो बी का हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट माइनस का टू आई है। इसी तरह अगर बी ए बी का जो वर्टिकल कंपोनेंट है वो माइनस का सेवन जे है तो ए का जो वर्टिकल कंपोनेंट है वो प्लस का सेवन जे है। So both component will have equal components in magnitude but opposite in direction. बात क्लियर है? क्लियर। नेक्स्ट चलते हैं जी क्वेश्चन नंबर एट पे। Under what circumstances would a vector have component that are equal in magnitude? के वेक्टर के जो कंपोनेंट हैं वो मैग्नीट्यूड में इक्वल कब हो सकते हैं, ये आपने बताना है। आप लोग पढ़ चुके हैं फॉर्मूला, क्या फॉर्मूला था जी? कहते हैं कि ए, कोई एक वेक्टर ए, ठीक है, A X is equal to किसके इक्वल होता है जी, ए कॉस ऑफ थीटा, कुछ ऐसा ही है। और जब आप ए वाई निकालते हैं, एक्स की जगह पे वाई लिखते हैं तो इधर आ जाता है sine of theta. It means कि कंपोनेंट जो है वो तकरीबन सेम है, ए की मैग्नीट्यूड दोनों में आ रही है सेम, क्लियर। एक में कॉस ऑफ थीटा आ रहा है और एक में साइन ऑफ थीटा आ रहा है। तो सिर्फ आपने वो एंगल देखना है जिसके ऊपर आपका कॉस ऑफ थीटा और साइन ऑफ थीटा दोनों आपस में इक्वल है। सो, अगर आप गौर करें या आपको आपने पीछे लेक्चर लिया है या आपको टेबल याद है, तो अगर आपका वेक्टर हॉरिजॉन्टल के साथ 45 डिग्रीज बना रहा है, कॉस ऑफ 45 बी पॉइंट सेवन जीरो सेवन होता है और साइन ऑफ 45 बी पॉइंट सेवन जीरो सेवन होता है। सो, अगर आपका वेक्टर, सिंपल आंसर है, किस सर्कमस्टांसेस के अंडर आपके वेक्टर के कंपोनेंट इक्वल होंगे मैग्नीट्यूड में, जब आपका वेक्टर, जब आपका वेक्टर हॉरिजॉन्टल के साथ 45 डिग्री के एंगल बनाएगा तब आपके हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट ए एक्स और वर्टिकल कंपोनेंट ए वाई दोनों आपस में क्या होंगे, सेम होंगे। बात क्लियर है? क्वेश्चन नंबर 9 पे चलते हैं। कहता है is it possible to add a vector quantity to a scalar quantity? क्या एक वेक्टर क्वांटिटी को स्केलर क्वांटिटी में ऐड किया जा सकता है? तो सिंपल सा इसका आंसर है नो। क्यों? देखें, आपको पता है स्केलर्स की क्या होती है, सिर्फ और सिर्फ मैग्नीट्यूड होती है, और वेक्टर्स की क्या होती है, magnitude plus direction. So always same nature की क्वांटिटीज एक दूसरे में ऐड होती हैं। जो बच्चे केमिस्ट्री पढ़ के आए हैं उन्होंने एक बात सुनी होगी, लाइक डिसॉल्व लाइक, ऐसा ही है, यानी पोलर कंपोनेंट पोलर में डिसॉल्व होते हैं और अनपोलर अनपोलर में होते हैं। सो सिमिलर इसी तरह सेम नेचर की क्वांटिटीज जो है वो एक दूसरे में ऐड होती हैं। स्केलर क्वांटिटीज स्केलर में ऐड होती हैं, vertical, uh, vector quantities vector quantities में ऐड होती हैं, but they can be multiplied to each other. Multiply आप जरूर कर सकते हैं लेकिन ऐड नहीं कर सकते। क्लियर? सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, can you add zero to a null vector? क्या आप जीरो को नल वेक्टर में ऐड कर सकते हैं? तो बज़ाहिर आपको लग रहा होगा जीरो भी वही है, नल वेक्टर भी वही है, लेकिन थोड़ी सी बात समझें। सबसे पहले स्ट्रेट आंसर नो। क्यों? जीरो एक स्केलर क्वांटिटी है, नल एक वेक्टर एक वेक्टर क्वांटिटी है। सो डिफरेंट नेचर है इन दोनों की, इसलिए दोनों आपस में ऐड है नहीं हो सकते। सेम दोनों क्वेश्चन सेम है, एक में आइडेंटिटीज बता के पूछ लिया गया है, दूसरे में उन्होंने जनरली पूछा है कि स्केलर्स को वेक्टर में ऐड कर सकते हैं कि नहीं कर सकते। सो क्वेश्चन नंबर 11 पे चलते हैं। Two vector have unequal magnitude, can their sum be zero? दो वेक्टर है, उनकी मैग्नीट्यूड अनइक्वल है, क्या उनका सम जीरो हो सकता है? ये आपने बताना है। सो, सबसे पहले आपको सिंपल पता है नो। क्यों? देखें दो नंबर हैं, सिंपल सी एग्जांपल से समझाता हूँ आपको। दो नंबर हैं आपके पास, क्या उनका सम अनइक्वल है? एक 5 है तो दूसरा 5 नहीं है, अनइक्वल है, 5 से या ज्यादा या कम है, 3 कर लें या 4 कर लें या 7 कर लें या 8 कर लें, क्या उन दोनों का सम जीरो हो सकता है? बिल्कुल नहीं हो सकता। अगर 5 है तो उसका सम अगर उसी के रिवर्स माइनस पाँच के साथ लेंगे तभी जीरो होगा, अदरवाइज कभी भी जीरो नहीं हो सकता। तो वही बात इधर है, दो वेक्टर अगर उनकी मैग्नीट्यूड अनइक्वल है तो उनका सम कभी भी जीरो नहीं हो सकता। सम सिर्फ और सिर्फ तब जीरो होगा जब दोनों वेक्टर की मैग्नीट्यूड तो इक्वल होगी लेकिन डायरेक्शन क्या होगी, ऑपोजिट होगी। सो अनइक्वल मैग्नीट्यूड के वेक्टर का सम कभी भी जीरो नहीं हो सकता। सो क्वेश्चन नंबर 12 देखते हैं। Show that the sum and difference of two perpendicular vectors of equal length और also perpendicular and of same length. कहना ये चाह रहा है कि आपके पास दो वेक्टर है इक्वल लेंथ की, आपने उन दोनों सेम लेंथ वाले वेक्टर्स का सम भी लिया और डिफरेंस भी लिया। दो नए वेक्टर आ गए, एक उनका सम वेक्टर रिजल्टेंट पॉजिटिव वाला, एक उनका रिजल्टेंट आ गया नेगेटिव वाला। तो आपने शो ये करना है कि जो सम लेने से रिजल्टेंट आया और जो माइनस करने से रिजल्टेंट आया वो भी आपस में परपेंडिकुलर है, ये शो करना है। क्लियर है? सो सिंपल देखते हैं। देखें आर फर्ज करें, आप कैलकुलेट करें, सम लेंगे किस तरह लेंगे, सिंपल आप दोनों को ऐड करेंगे, ए प्लस बी, लेट करें ए एक्स एक्स एक्सिस की डायरेक्शन में और बी वाई एक्सिस की डायरेक्शन में है, तो ए आई प्लस बी जे आ जाएगा। इसी तरह आप दोनों का अगर रिजल्टेंट लें डिफरेंस की फॉर्म में, माइनस करें बी को रिवर्स करके, तो ए माइनस बी आ जाएगा, या उसको भी आप इस तरह लिख सकते हैं। शो आपने ये करना है कि दो वेक्टर हैं इक्वल लेंथ के, मतलब कि ए वेक्टर जो है इसकी लेंथ, इसकी लेंथ, लेंथ किससे डिनोट होती है, लेंथ डिनोट करती है मैग्नीट्यूड को, कि ए वेक्टर की मैग्नीट्यूड किसके इक्वल है जी, बी वेक्टर की मैग्नीट्यूड के। यहां तक क्लियर है, क्योंकि उसने कहा हुआ है कि two vectors of same length. यहां तक क्लियर है। सो दो वेक्टर्स की मैग्नीट्यूड जो है वापस में सेम है। नेक्स्ट जी, आपने शो करना है कि इनका सम लिया तो आपके पास है आर, इनका डिफरेंस लिया तो आपके पास है आर प्राइम, इसलिए लिखा है ताकि दोनों के अंदर डिफरेंस रह सके। आपने शो करना है कि आर वेक्टर और आर प्राइम जो वेक्टर है ये भी आपस में परपेंडिकुलर है। परपेंडिकुलर कैसे साबित होगा? अगर आपने डॉट प्रोडक्ट पढ़ी है तो आपको पता है अगर दो वेक्टर परपेंडिकुलर हों उनकी डॉट प्रोडक्ट जीरो होती है। तो हम इनकी डॉट प्रोडक्ट लेके देख लेते हैं। डॉट प्रोडक्ट लें जी, A I plus B J, A I minus B J. So dot product कैसे लेती थी आपको याद है, आई कैप वाले को आई वाले से मल्टीप्लाई कर देते थे, बी वाले को जे वाले को जे वाले से। अगर किसी को डॉट प्रोडक्ट में इशू है तो वो ऊपर आ रहे लिंक पे क्लिक करके डॉट प्रोडक्ट वाला लेक्चर सुन सकता है। सो इसको अगर आप सॉल्व करें तो आपके पास आ जाएगा जी ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर। अब चूंकि आप लोग उन्होंने क्वेश्चन के अंदर कंडीशन ये लगाई है कि दोनों वेक्टर इक्वल लेंथ के है, तो ए की मैग्नीट्यूड बी की मैग्नीट्यूड के इक्वल है। सो ए की जगह पे बी पुट कर लें या बी की जगह पे ए पुट कर लें तो सम क्या देगा जीरो। इसका मतलब क्या है कि आर और आर डैश, आर डैश या आर प्राइम की जो डॉट प्रोडक्ट है वो क्या आ रही है जीरो। इसका मतलब क्या हुआ कि आर वेक्टर और आर प्राइम वेक्टर ये दोनों आपस में क्या है, परपेंडिकुलर है। Clear? So next will have to be oriented if they give to combine to give resultant equal to vector of same magnitude. आपके पास दो वेक्टर हैं सेम मैग्नीट्यूड के, आपने उनको ऐड करना है और ऐड इस तरह करना है कि जो आपके पास रिजल्टेंट आए वो भी इंडिविजुअल वेक्टर की लेंथ के इक्वल हो या मैग्नीट्यूड के इक्वल हो। सो किस तरह करेंगे देखते हैं। अगर आपके पास वेक्टर एक दूसरे से इस तरह लाई करें कि वो 60 डिग्री का एंगल आपस में बना रहे हो, जैसा कि आप डायग्राम में देख सकते हैं। देखिए ए बी और आर तीन वेक्टर हैं, ए और बी जो है और आर ये तीनों ट्रायंगल की साइड्स के अलोंग हैं।
और ट्राइंगल कौन सी है? ट्राइंगल की आपने टाइप पढ़ी होगी इक्विलेटरल ट्राइंगल, ऐसी ट्राइंगल जिसकी तीनों साइड्स आपस में क्या होती हैं? सेम होती हैं। किसके अंदर? लेंथ के अंदर। ऐसी ट्राइंगल को आप इक्विलेटरल ट्राइंगल कहते हैं। सो, अगर आपका ए और बी इसी इक्विलेटरल ट्राइंगल की दो साइड्स के अलोंग लाई करेंगे तो थर्ड ऑब्वियसली आपका क्या बनेगा? रिजल्टेंट वेक्टर बनेगा। और रिजल्टेंट वेक्टर जो है वो मैग्नीट्यूड में तीनों के इक्वल होगा, लेकिन बाय फॉर्मूला ये किसके इक्वल होगा? R must be equal to A plus B. Clear? So अगर तीन वेक्टर, दो वेक्टर आपके जो कि जिनको आपने ऐड करना है और थर्ड वेक्टर आपका जो कि इनका रिजल्टेंट है, वो किसी इक्विलेटरल ट्राइंगल की साइड्स के अलोंग लाई करेंगे तो आपका जो वेक्टर है रिजल्टेंट वो इंडिविजुअल वेक्टर की लेंथ के इक्वल भी होगा और बाय फॉर्मूला दोनों के सम के इक्वल भी होगा। सो इक्विलेटरल ट्राइंगल के अंदर टोटल ट्राइंगल में आपको पता है एंगल होता है 180 और इक्विलेटरल ट्राइंगल में तीनों साइड्स इक्वल, इट मींस तीनों एंगल्स इक्वल। सो 180 को 3 पे डिवाइड करें तो आपके पास आएगा 60। सो अगर वेक्टर्स 60 डिग्री पे लाई करेंगे एक दूसरे से तो तीनों वेक्टर जो है वो क्या करेंगे, एक दूसरे सॉरी थर्ड वेक्टर रिजल्टेंट दोनों का सम भी शो करेगा और मैग्नीट्यूड में इंडिविजुअल वेक्टर के इक्वल भी होगा। क्लियर है? ये क्वेश्चन नंबर 13 था। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 14। दो फोर्सेज हैं आपके पास या दो वेक्टर हैं, एक है 60 न्यूटन की फोर्स और दूसरी है 35 न्यूटन की फोर्स। तो आपने बताना है इनमें से पॉसिबल आंसर क्या हो सकता है। ये पॉसिबल आंसर कुछ इस तरह है कि आपके पास एग्जैक्ट आंसर नहीं आएगा, बल्कि अब वेक्टर की ओरिएंटेशन या इंटरनल एंगल नहीं बताया होगा। सो देखते हैं कैसे करेंगे। देखें आपके पास 35 और 60 न्यूटन दो वेक्टर हैं, अगर आप इन दोनों को ऐड करें तो आपके पास रिजल्टेंट आता है 95, यानी दोनों वेक्टर जो है मैक्सिमम वो आंसर कितना दे सकते हैं 95। और अगर आप दोनों को माइनस करें तो मिनिमम आंसर आपका क्या आ सकता है 25। सो अगर आप ऑप्शंस पे गौर करें तो 100 न्यूटन कभी भी अटेन नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि दो वेक्टर का मैक्सिमम रिजल्टेंट 95 तक जा रहा है और 20 न्यूटन भी अटेन नहीं हो सकता क्योंकि आपके वेक्टर्स का मिनिमम रिजल्टेंट जो है वो 25 तक जा रहा है। तो जो सेंटर में ऑप्शन है 70 वो आपका करेक्ट आंसर होगा। क्लियर? सो इसी का अगला पार्ट है question number 15। Suppose that the sides of a closed polygon represents vector arrangement head to tail rule. आपके पास कोई क्लोज पॉलीगॉन, पॉलीगॉन कहते हैं फाइव साइड वाली को, फाइव साइड वाली कोई शेप है जिसके अंदर वेक्टर जो है अरेंज हुए head to tail rule regular pattern में, तो उनका सम क्या होगा? ऑब्वियसली जीरो होगा, क्योंकि आप क्वेश्चन नंबर 2 में देख चुके हैं अगर कोई भी वेक्टर मिलके क्लोज शेप बना दे रेगुलर पैटर्न में तो उनका सम हमेशा क्या होता है? जीरो। तो सिंपल सी बात है। क्वेश्चन नंबर 16 पे चलते हैं। कह रहा है दो शिप्स है आपके पास जो कि डिफरेंट डायरेक्शन में मूव कर रही हैं, ऑपोजिट डायरेक्शन में, किस स्पीड पे? इक्वल स्पीड पे। और आपके एक्स जो शिप है उसकी डायरेक्शन ड्यू नॉर्थ है ऐसे ऑब्जर्वर के लिए जो कि वाई शिप के ऊपर है। क्लियर है? सो नॉर्थ है। अगर आपने एसएसटी पढ़ी हुई है मैटर के अंदर तो आपको डायरेक्शंस जो है वो थोड़ी सी पता होगी। मैं थोड़ी सी ड्रॉ करता हूँ। फर्ज करें आपके पास कुछ ये एक प्लस साइन बनाए। क्लियर है? कुछ इस तरह होता है एन ई।
डब्ल्यू और आपके पास होता है एस, कुछ ऐसा ही है। सो, अगर शिप आपकी एक्स जा रही है नॉर्थ की तरफ अपवर्ड, तो ऑब्वियसली जो आपकी शिप होगी वाई वो किस तरफ जा रही है, आपकी शिप जो है वो जा रही है डाउनवर्ड साउथ की तरफ, क्योंकि दोनों एक दूसरे से इक्वल स्पीड पे भी जा रही हैं और डिफरेंट डायरेक्शन में भी जा रही हैं। बात क्लियर है? सो, आपके पास क्वेश्चन ये है, कहता है कि in the apparent direction of, apparent कहते हैं ऐसी डायरेक्शन जो एक्चुअल ना हो बल्कि आपको क्या आ रही हो, नजर आ रही हो। So the apparent direction of motion of X is north east. North east का मतलब क्या है कि आपकी अपेरेंट डायरेक्शन कुछ उसकी इस तरफ है, जी actual direction of motion of Y as observed from shore will be, shore से जो करेंगे, देखिए ऑपोजिट डायरेक्शन में आपको नजर आ रही है, इस तरफ अपेरेंट डायरेक्शन है, जहाँ दोनों ऑपोजिट डायरेक्शन में रही है, डिफरेंट डायरेक्शन में रही है। तो कहता है कि वाई की अगर आप शोर से खड़े होकर देखिए, शोर बेसिकली आपकी यहाँ बन रही है, कुछ यहाँ शोर होगी तभी शोर कहते हैं किसको, साहिल को। तो शोर अगर आपकी यही होगी तभी आपको नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन शो होगी। बात क्लियर है? तो क्वेश्चन आपका ये था कि वाई के डायरेक्शन ऑब्जर्व अगर आप शोर से करें तो वो किस तरफ होगी। अब डिफरेंट डायरेक्शन में जा रही है तो कुछ आपकी वाई की डायरेक्शन जो है वो एक ही पॉसिबल रह गई है जो कि किस तरफ है, वेस्ट की तरफ है। सो पॉसिबल आंसर आपका जो आ सकता है वाई का वो क्या है, वेस्ट है। आपकी जो वाई शिप है वो एक्स की डिफरेंट डायरेक्शन में मूव कर रही है और वो ऑब्वियसली किस तरफ कर रही है, वाई की, ओ, सॉरी वेस्ट की डायरेक्शन में मूव कर रही है या टूवर्ड्स आपके नेगेटिव एक्स एक्सिस मूव कर रही है। इसी का सेकंड पार्ट है आपके पास कि कोई ये डायग्राम है, इसके अंदर एक बॉडी है जो कि इंक्लाइंड प्लेन पे मूव कर रही है, क्लियर है, उसके ऊपर फोर्स लग रही है डिफरेंट जो कि डायग्राम में आपके पास शो है, किसी थीटा एंगल पे लग रही है, क्लियर। कहता है कि जो रिजल्टेंट फोर्स इसके ऊपर लगेगी, देखें अगर एक ब्लॉक पे दो फोर्सेस लग रही हैं, एक राइटवर्ड लग रही है एक लेफ्टवर्ड लग रही है, तो ऑब्वियसली रिजल्टेंट फोर्स क्या होगी, जीरो, अगर दोनों फोर्सेस इक्वल हैं। इसी तरह क्वेश्चन आपसे इधर ही है कि ये कुछ डायग्राम है, इसमें डिफरेंट फोर्सेस लग रही हैं बॉडी के ऊपर, तो आपने बताना यह है कि जो एक्चुअल फोर्स जो है सरफेस के ऊपर लग रही है बॉडी के ऊपर वो कौन सी है, क्लियर है। सो डायग्राम पे थोड़ा सा गौर करते हैं, देखें ये बॉडी है अपवर्ड लग रही है आर, डाउनवर्ड लग रही है एम जी कॉस थीटा, दोनों एक दूसरे के रिवर्स, दोनों कैंसिल, क्लियर है। एफ लग रही है किस तरफ, राइटवर्ड, लेफ्टवर्ड पे एक ये एफ है तो दोनों कैंसिल। आपके पास अपवर्ड लग रही है एफ कॉस थीटा, डाउनवर्ड लग रही है एफ, डाउनवर्ड लग रही है M G sine of theta. So चूंकि आपकी बॉडी जो है वो अपवर्ड मूव कर रही है, उसके आपने फोर्स सिर्फ वो कैलकुलेट करनी है जो इंक्लाइंड प्लेन के ऊपर लग रही है। तो इंक्लाइंड प्लेन के ऊपर अगर आप गौर करें तो सिर्फ आपकी फोर्स अपवर्ड ये लग रही है और डाउनवर्ड ये लग रही है। अब आपकी फोर्स की डायरेक्शन कुछ इस तरफ है, इसका मतलब है बॉडी आपकी अपवर्ड मूव कर रही है। अगर अपवर्ड मूव कर रही है तो ऑब्वियसली अपवर्ड वाली फोर्स जो है वो डाउनवर्ड वाली से ज्यादा होगी। तो नेट फोर्स कितनी लगेगी, F cos of theta upward लग रही है ये वाली, और M G sine of theta लग रही है डाउनवर्ड, तो इन दोनों का डिफरेंस होगा, मर्ज-, फर्ज करें कि ये 5 न्यूटन की है, ये 2 न्यूटन की है, तो नेट 3 की लग रही है। So F cos theta minus M G sine theta, कुछ आपकी जो ए ऑप्शन है ना, एफ कॉस थीटा और minus M G sine theta, ये आपकी एक्चुअल फोर्स है जो कि सरफेस के ऊपर लग रही है। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं कि इफ ऑल द कंपोनेंट्स, आपके पास कोई दो वेक्टर हैं ए वन और ए टू, अगर उनके तमाम कंपोनेंट्स को आप क्या कर दें, रिवर्स कर दें, तो A one cross A two किस तरह ऑल्टर हो जाएगी। देखें A one cross A two आपके पास कोई प्रोडक्ट है, अगर आप दोनों के कंपोनेंट को रिवर्स करेंगे, यानी ए वन के कंपोनेंट को भी रिवर्स करें, ए टू के कंपोनेंट को भी रिवर्स करें, तो ये माइनस का ए वन हो जाएगा। इसी तरह ए टू के जब कंपोनेंट को रिवर्स करेंगे तो माइनस का ए टू हो जाएगा। जब आप इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो नेगेटिव और नेगेटिव मल्टीप्लाई होकर दोबारा क्या बना देगी, पॉजिटिव। इसका मतलब क्या है कि अगर आप दोनों के कंपोनेंट को ए वन और ए टू दोनों के कंपोनेंट को रिवर्स करें तो प्रोडक्ट पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। प्रोडक्ट क्या रहेगी आपकी, एज इट इज रहेगी, सेम टू सेम रहेगी। सो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है 18, कहता है कि तीन कंडीशन बताएं that will make A one cross A two zero. So cross product का क्वेश्चन है, नंबर ऑफ कंडीशन मान सकते हैं, सिर्फ तीन ही बतानी है आपने। देखें दो वेक्टर की प्रोडक्ट क्रॉस प्रोडक्ट जीरो आ रही है, अगर ए वन नल वेक्टर है, नल वेक्टर का मतलब जीरो, तो नल को किसी से मल्टीप्लाई करेंगे रिजल्टेंट जीरो। क्लियर। दूसरी कंडीशन, अगर आपका ए टू नल वेक्टर है तो तब भी आपकी प्रोडक्ट जीरो होगी। एक थर्ड जो है वो ये भी आ सकती है कि अगर दोनों के दोनों वेक्टर ए वन और ए टू दोनों के दोनों नल है तब भी आंसर आपका जीरो आएगा। और एक फोर्थ कंडीशन जो कि इधर लिखी है मैंने, वो क्या है, अगर आपका वेक्टर ए वन और ए टू, चूंकि ये क्रॉस प्रोडक्ट है, क्रॉस प्रोडक्ट में वेक्टर का क्रॉस प्रोडक्ट जीरो कब होती है, जब वेक्टर्स पैरेलल हों या एंटी पैरेलल हों। ऊपर लिंक आ रहा है क्रॉस प्रोडक्ट का, आप उस पर क्लिक करके क्रॉस प्रोडक्ट वाला टॉपिक जो है वो थोरली पढ़ सकते हैं, जिससे आपको जो है मजीद बातें क्लियर हो जाएंगी। सो, अगर ए वन और ए टू आपस में पैरेलल हैं या एंटी पैरेलल हैं तब भी आपका इनकी क्रॉस प्रोडक्ट का आंसर जो है वो क्या आएगा, जीरो आएगा। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 19 है, कहता है आइडेंटिफाई करें a body in equilibrium implies that it is neither moving nor rotating. क्या ये सही है कि गलत? जिन बच्चों ने इक्विलिब्रियम वाला टॉपिक पढ़ा है वो एक मिनट में बता सकते हैं कि गलत है। अगर आपकी बॉडी जो है यूनिफॉर्म वेलोसिटी से मूव कर रही है, यूनिफॉर्म वेलोसिटी से मूव करने का मतलब यह है कि उसकी पोजीशन में इंस्टेंटेनियस या रैंडम को चेंज नहीं आ रहा, बल्कि जो उसकी कंडीशन है या हालत है या स्टेट है वो क्या रह रही है, बरकरार। सो बॉडी अगर एक यूनिफॉर्म वेलोसिटी से मूव कर रही हो तो वो इक्विलिब्रियम में होती है। बात क्लियर है। सो ये स्टेटमेंट क्या है, गलत है। क्यों? बॉडी अगर यूनिफॉर्म वेलोसिटी से मूव करे तो वो इक्विलिब्रियम में हो सकती है।
नेक्स्ट आपकी स्टेटमेंट है if the coplanar forces acting on a body form a close polygon, तो बॉडी इक्विलिब्रियम में होगी? बिल्कुल होगी। क्यों? देखें अगर जो आपकी कोप्लेनर फोर्सेस हैं, कोप्लेनर कहते हैं ऐसी फोर्सेस जो सेम प्लेन में लाई करें, अगर वो एक बॉडी के ऊपर मिलके क्लोज पॉलीगॉन बना रही है तो उनका सम क्या होगा? जीरो। फोर्सेस का सम जीरो हो गया, बॉडी के ऊपर फर्स्ट कंडीशन जो है इक्विलिब्रियम की वो सेटिस्फाई होगी और बॉडी स्टैटिक इक्विलिब्रियम में हो गई। क्लियर है? थर्ड स्टेटमेंट की तरफ, बल्कि सॉरी दो ही हैं। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है ट्वेंटी के अब body picture is suspended from a wall by two strings. कुछ डायग्राम है ये वाली आपके पास, एक पिक्चर है जिसको दो स्ट्रिंग्स की मदद से क्या किया गया है, हैंग किया गया है। तो कहता है कि किस कॉन्फ़िगरेशन के लिए जो बॉडी के अंदर जो टेंशन है वो क्या होगी, मिनिमम होगी, आपने बताना है। सो, दो पॉसिबल कॉम्बिनेशंस आपके पास गिवन है। या तो आप रस्सियों को या स्ट्रिंग्स को कुछ इस शेप में, वी शेप में लगा सकते हैं, या उनको आप किस तरह लगा सकते हैं, वर्टिकल लगा सकते हैं। सो, किस केस में आपके पास जो है वो टेंशन मिनिमम होगी। देखें अगर आप और इनको ये क्या कहते हैं ट्रायंगुलर शेप में बनाएंगे तो आपके पास देखिए टोटल एंगल फोर्टी नाइन्टी होता है। क्लियर है? ये ऑलमोस्ट नाइन्टी का हाफ नहीं है तो फोर्टी फाइव डिग्री होगा। फोर्टी फाइव डिग्री, फोर्टी फाइव डिग्री जब आप पुट करके देखेंगे तो आपके पास आंसर आएगा ज़ीरो पॉइंट सेवन ज़ीरो सेवन। क्लियर है? लेकिन जब आप वर्टिकल पुट करके देखेंगे, यानी जब आपका हॉरिजॉन्टल या पिक्चर के साथ एंगल बन रहा होगा पूरा नाइन्टी डिग्री, तब आपकी जो है वो क्या कहते हैं टेंशन जो है वो क्या आएगी, ज़ीरो पॉइंट फाइव आएगी। ज़ीरो पॉइंट फाइव और ज़ीरो पॉइंट सेवन ज़ीरो सेवन को जब आप कंपेयर करें तो ज़ीरो पॉइंट फाइव छोटा है। इसलिए अगर आप, अगर आप रस्सियों को या स्ट्रिंग्स को वर्टिकली नाइन्टी डिग्री पिक्चर के साथ करके हैंग करेंगे तब आपकी टेंशन क्या आएगी, जीरो आएगी, सॉरी मिनिमम आएगी। क्लियर है? लास्ट आपका क्वेश्चन है ट्वेंटी वन, can a body rotate about its centre of gravity under the action of weight? क्या एक बॉडी जो है वो सेंटर ऑफ ग्रेविटी के अंडर अपने वेट के अंडर रोटेट कर सकती है? तो सिंपल नो। वजह देखिए अगर एक बॉडी अपने वेट के फोर्स की वजह से रोटेट कर रही है, इट मींस आपका वेट जो है वो पिवट पॉइंट से पास कर रहा है। पिवट पॉइंट कौन सा होता है जहां बॉडी रोटेट करती है। सो, अगर कोई भी फोर्स पिवट पॉइंट से पास करे तो उसके ऊपर लगने वाली टॉर्क क्या होती है, जीरो होती है। लिंक पे क्लिक करके आप टॉर्क वाला टॉपिक जो है वो लेक्चर सुन सकते हैं तो आपको मजीद क्लियर हो सकेगा। सिर्फ याद रखने वाली बात यह है, अगर आपकी फोर्स पिवट पॉइंट से पास कर जाए, अगर आपकी फोर्स पिवट पॉइंट से पास कर जाए तो आपके ऊपर मोमेंट आर्म की वैल्यू हो जाती है जीरो। मोमेंट आर्म जीरो हो गया तो टॉर्क होती है आर क्रॉस एफ। आर की वैल्यू जीरो हुई तो टॉर्क कभी भी नहीं लगेगी, जीरो रहेगी और बॉडी कभी भी रोटेट नहीं करेगी। क्लियर?
सो, आज आपने एक्सरसाइज के शॉर्ट क्वेश्चन जो है वो सारे कवर किए हैं। एक्सरसाइज के शॉर्ट क्वेश्चन के नोट जो हैं वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से आप डाउनलोड कर सकते हैं और उनको याद कर सकते हैं। क्लियर है? सो, ये लेक्चर्स आपको syedakdmy की तरफ से प्रोवाइड किए जा रहे हैं। ये उन तमाम स्टूडेंट्स के लिए जो 90 days में अपनी physics कवर करना चाहते हैं उनके लिए एक चैलेंज लेके आई है syedakdmy। आप डेली लेक्चर जो है वो सुने, कोई आपको क्वेरी है तो आप जीमेल पे ईमेल करके जो है वो उसको रिजॉल्व करवा सकते हैं, या कोई बात आपको समझ नहीं आ रही तो वो आप कमेंट में भी मेंशन कर सकते हैं। अगर आपको लेक्चर समझ आ रहे हैं तो लाइक करें, कमेंट करें और अपने दूसरे क्लास फेलो तक शेयर करें ताकि वो भी syedakdmy की तरफ से दिए गए 90 डे physics Challenge का हिस्सा बन सके। सेकंड चैप्टर के नोट्स जो हैं वो भी डिस्क्रिप्शन में लिख दिया गया, आप उधर से डाउनलोड कर सकते हैं। आपको बुक खोलने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ और सिर्फ ये लेक्चर जो है, ये नोट्स जो हैं वो आप प्रिपेयर करें और आपको इंशाल्लाह 85 बाई 85 मार्क्स आ सकेंगे। सो नेक्स्ट हम इंशाल्लाह न्यूमेरिकल्स जो हैं उसके नेक्स्ट लेक्चर आपका न्यूमेरिकल्स का होगा। तब तक आप जो चैप्टर है पूरे का पूरा प्रिपेयर कर ले ताकि आपको न्यूमेरिकल जो है वो समझने में आसानी हो सके। सो नेक्स्ट, नेक्स्ट लेक्चर तक जी अल्लाह हाफिज़।